अस्सलाम कैसे हैं सब लोग? आई होप ठीक होंगे, मज़े से होंगे और अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर नहीं किया तो सबसे पहले जाएँ और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आप फ्यूचर वीडियोस भी मिस ना करें कोई, ठीक है? उसके बाद चलते हैं जनाब आज के टॉपिक की तरफ़। तो आज का क्या टॉपिक है कि मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी कुछ शॉपिंग। शॉपिंग है जनाब SHEIN से मैंने कुछ ड्रेसेस मंगवाए थे, मैंने टॉप्स भी मंगवाई हैं, ड्रेसेस भी मंगवाए हैं, फ़र्स्ट टाइम नहीं मंगवाए, मुख्तलिफ़ टाइम्स पर मैंने ये चीज़ें मंगवाई थी, ठीक है। और फिर होता क्या है कि डिफरेंट टाइम्स पे आप लोगों को जब मैं बता रही होती हूँ तो काफ़ी लोगों ने मुझे कहा कि मैं उनको एक जनरली दिखाने की जगह प्रॉपरली उनको रिव्यू करके आपको दिखाऊँ कि ये फैब्रिक वाइज कैसा है स्टफ़, उसकी स्टिचिंग कैसी है, स्टाइलिंग कैसी है, प्राइस रेंज कैसी है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज अपने ड्रेसेस की आपको दिखाती हूँ, फिर किसी वीडियो में सारे जो टॉप्स हैं जो पैंट के साथ पहनने वाले हैं वो भी लॉन्ग मैंने मंगवाए में, वो हम कभी और देख लेंगे। आज मैं आपको ड्रेसेस इन डेप्थ दिखाती हूँ। फ़र्स्ट ड्रेस जो है वो तो जो है मैंने अभी वेयर किया हुआ है, ये भी SHEIN से है। तो मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है अब तक इनके साथ बहुत अच्छा रहा है in terms of service, in terms of prices उन पे, क्योंकि डिस्काउंट्स बहुत अच्छे लग जाते हैं। एंड में वो आपको कोई ना कोई कूपन देते हैं जो आप लगाते हैं तो फिफ्टीन परसेंट टेन परसेंट का ऑफ एडिशनल मिल जाता है। उसके बाद ये होता है कि फ्री रिटर्न्स है, कोई साइज़ आपको अगर नहीं सही आ रहा, समझ आ रहा तो वो भी होगा। अदरवाइज़ अभी आपको मेरी इधर फीड पे साथ साथ एक स्क्रीनशॉट्स नज़र आ रहे हैं कि किस तरह से हर डिज़ाइन के साथ आपको एक साइज़ चार्ट दिया जाता है कि किस साइज़ के अकॉर्डिंग क्या साइज़ फॉल करता है। तो मैं उसी हिसाब से, जैसे कोई ड्रेस मुझे मीडियम में पूरा आता है, कोई मुझे स्मॉल में पूरा आता है, मेजॉरिटी मुझे स्मॉल में ही पूरे आते हैं, तो मैं उधर से देख लेती हूँ तो मेरे लिए बड़ा ईजी रहता है। तो ये साइज़ गाइड बड़ी अच्छी रहती है। और प्लस नीचे अगर आप जाते हैं ना किसी भी ड्रेस के तो नीचे दिए होते हैं रिव्यूज़। जैसे मैंने ख़रीदा तो मैंने अपनी पिक्चर के साथ एक रिव्यू वहाँ पे डाल दिया हुआ है। तो इसी तरह जो लोग जब बाय करते हैं ना, जो ओरिजिनल बायर है, तो उससे आपको फैब्रिक, उसकी क्वालिटी, उसकी पिक्चर के तस्वीर में जितना दिख रहा है उससे रियलिटी में कितना क्लोज है, वो सब आइडिया हो जाता है। सही है। तो अब चलते हैं ड्रेसेस की तरफ, फिर बाकी बातें साथ साथ करते हैं। ये हैं वो सारे ड्रेसेस मैंने बैग में डाले हुए, अभी मैं इनको हैंग करूँगी फिर आपको दिखाती हूँ। मीन वाइल मैं आपको जो मैंने पहना हुआ है ना, मैं वो ड्रेस पहले दिखाती हूँ। ये देखें, ये इस तरीके से है, इसकी आप फॉल चेक कर लें, लेंथ चेक कर लें, पूरा मेरा बॉटम तक कवर भी करता है। और इसके अंदर इस तरह से ये प्लीट्स आती हैं, अगर हम जूम इन करेंगे ना तो ये देखिए इसके अंदर इस तरह से ये सारी चुन्नटें जिसे कहते हैं वो आ रही हैं। ये अब काफ़ी क्लियर हो रहा है, तो मुझे ये बहुत कंफर्टेबल लगता है। इसकी स्लीव्स आप देख लें, वो बहुत अच्छी है, स्टाइलिश सी बनी हुई है, प्लस ये कहीं से भी मुझे टाइट नहीं है। So I feel pretty comfortable. बिल्कुल अबाया वाली ही एक लुक आती है। साथ में इसके इन्होंने ये बेल्ट भी दी हुई है कि आप इसको अगर फिटिंग करनी है तो थोड़ी सी फिटिंग भी कर सकते हैं। और ये वाला पर्टिकुलर ड्रेस आई थिंक मैं तीन से चार दफ़ा तो पहन चुकी हूँ और मुझे पहन के बड़ा मज़ा आता है। और जब घर वालों ने भी बोला था कि पहन के लाइक लुक अच्छी आ रही है, तो this is the look for the first dress. बाकी मैं अब आपको दिखाती हूँ। ड्रेसेस कर लिए हैंग। ड्रेस नंबर वन है ये जिससे हम स्टार्ट करने लगे हैं।
तो ये जो है ना, पहले मैं आपको उसका जूम करके फैब्रिक दिखाती हूँ। ठीक है, प्रिंट तो बहुत प्यारा है, ठीक है, print is good, colour is good. इसकी स्लीव्स की तरफ जाएंगे तो sleeves are good, different from these. ये स्ट्रेट कट में आती हैं बेल्ट्स। ये इसके एंड में देखिए इन्होंने चुन्नट सा स्टाइल दिया हुआ है, ठीक है। ये मैंने अभी तक वेयर नहीं किया, जस्ट ट्राई कर लिया था। साइज़ मुझे ठीक आया, स्मॉल साइज़ ही है, ठीक है। ये इसकी इस तरह से स्लीव्स हैं और फिर जो है ये देखिए ये इसके साइजेस होते हैं। मेरा ये वाला जैसे कि मैंने बताया था साइज़ स्मॉल है। और इसके बाद ये फ्रंट पर इन्होंने इस तरह से एक स्टाइल दिया हुआ है इसको। आप इसको जिस भी तरह चाहें स्टाइलिशली नॉट करें, ठीक हो गया। नीचे फिर इसकी यहाँ से फिटिंग आ जाती है, इसकी अलग से बेल्ट नहीं है बल्कि यहीं से फिटिंग दे के, ठीक है। और ये देखिए ये सारी इस तरह से प्लीट्स जा रही हैं और ये है इसका फ्लेयर, लाइक अच्छा खासा फ्लेयर है if you see, ठीक है। ये देखिए अगर इसको इस तरह मैं खोल रही हूँ तो ये प्रॉपर एक बड़ा अच्छा फ्लेयर दिया हुआ है। और जब मैंने इसको छोड़ा तो इस तरह ये स्क्वीज इन हो गया। Plus I would like to add कि इसका जो फैब्रिक है ना, ये थोड़ा सा मिक्स्ड फैब्रिक है। ये इतना ज़्यादा लाइक सॉफ्ट है लेकिन बहुत सॉफ्ट नहीं है। जो ये इसका फैब्रिक था ना, ये ज़्यादा सॉफ्ट है, ये बहुत ही सॉफ्ट है और ढलका हुआ कपड़ा है। ये इसमें ना थोड़ा सा पॉलिएस्टर टाइप सीन मुझे ज़्यादा लग रहा है, तो ये लाहौर की यानी पाकिस्तान की गर्मियों में तो हरगिज़ भी नहीं पहन सकते, और लेकिन जो हमारा अक्टूबर से दिसंबर तक का पीरियड है उसमें इजीली वेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था ड्रेस नंबर वन। फिर आता है दूसरा dress, this is in black. Again ये जो है थोड़ा सा स्ट्रेचेबल मटेरियल है, इसको भी मैं आपको दिखाती हूँ। Quality of the fabric is really nice. Let me stretch it for you. ये देखें, ये इस तरह से ना जिस तरह स्ट्रेचेबल होता है, ये स्ट्रेचेबल है। अगेन ये मैंने साइज़ स्मॉल मंगवाया है और मुझे बड़ा परफेक्टली फिट आया है। इसमें आप देखें इन्होंने इस तरह से पूरी ये कलियाँ सी डाल के और बॉटम पे इसका बड़ा अच्छा स्टाइल है। ये देखें फ्रंट थोड़ा सा शॉर्ट और बैक लंबी, और ये ऑलरेडी एक लंबी प्रॉपर शर्ट नुमा ड्रेस है। मैं तो इसको जीन्स के साथ वेयर करूँगी, लेकिन इसको टाइट्स के साथ भी वेयर कर सकते हैं, प्लाजोज़ के साथ। इसमें ये लेज़र कट इस तरह से सारा बॉर्डर बना हुआ है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, पूरा बैक और फ्रंट। और उसका फिर अगर मैं फ्लेयर दिखाऊं तो इसका भी अच्छा डिसेंट फ्लेयर है। स्लीव्स पर भी स्टाइलिंग की गई है, ये देखें। So I really like it. जब मैंने इसको पहना था तो मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगा था, सी थ्रू बिल्कुल भी नहीं है, फैब्रिक अच्छा है, विंटर विंटर्स के लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। सो ये वाला ड्रेस भी हाईली रिकमेंडेड है फ्रॉम my side, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट ड्रेस है ये भी मैंने वेयर कर लिया था। ये पतला कपड़ा है जिसे I think मलाई लॉन टाइप कहते हैं ना, उस तरह का कपड़ा है। प्रिंट भी इसका प्यारा है, कलरफुल सा, वाइब्रेंट सा, और ये बहुत ही डिसेंट प्राइस पे मिला था।
और इसको भी अगर नीचे से देखेंगे तो ये फ्रंट इसका बस यहाँ तक है, इस तरह से, ठीक है, short front and a very long detailed back है इसकी। सब राउंड उसमें आते हैं। मुझे इस तरह के वैसे ही कट्स बहुत ज़्यादा पसंद हैं। और पाकिस्तान में मैं लूलू सर से देख रही होती हूँ इस तरह के ड्रेसेस जो कि पाँच पाँच छः छः हज़ार की सिर्फ टॉप आ रही होती है। ये हार्डली बारह से पंद्रह सौ में, तो हार्डली बारह से पंद्रह सौ में ये टॉप मिल गई। तो ज़ाहिर बात है फुल स्लीव्स भी है इसके। स्लीव्स भी आप देखें पूरे डिटेल में स्ट्रेट स्लीव्स दिए में कट के हिसाब से उन्होंने डिज़ाइनिंग की, ये नहीं कि हर एक में चुन्नट हर एक में बेल। अब चूँकि इसका नीचे इस तरह से फ्लेयर था तो ऊपर से sleeves simple, round neck, small size और ये बहुत अच्छी तरह। ये जो ड्रेस है ये भी मेरे जो फर्स्ट फ्यू ड्रेसेस थे उनमें से था और ये मैंने काफ़ी दफ़ा वेयर किया हुआ है। इसकी पिक्चर भी मैं अटैच करूँगी। तो ये भी जनाब कौन सा साइज़ है, जैसे अब ये अब ये मुझे मीडियम में आया था, सही है, और लेकिन ये क्योंकि फ़िटिंग में है तो मे बी ये मुझे टाइट होता स्मॉल में। अब इसका क्या स्टाइल है आप इसको देखें कि ये स्ट्रेचेबल अगेन मटीरियल है, more like a sports abaya. Black and white में इन्होंने इसको दिया हुआ है, जिप इसका क्लोयर है इस तरह से, इजी टू वेयर, साथ में स्टाइलिश सा stretchable collar black and white में। इसी तरह स्लीव्स आप भाई अभी तक आप देख रहे होंगे जितने ड्रेसेस दिखाएं सबकी स्लीव्स डिफरेंट है, ठीक है। अगर यही स्टिचिंग है इसमें, ये देखिए ये वाला इस तरह से स्ट्रेचेबल दिया हुआ है फिटिंग के अंदर। यहाँ पे ये स्मोकिंग करके इन्होंने इस तरह से फिटिंग वाले स्टाइल में बेल्ट दे दी और बॉटम इसका इस तरह से, और ये कम फ्लेयर में as compare to other dresses इसका फ्लेयर थोड़ा कम है, ये स्ट्रेट फिटिंग में है। तो स्टाइल भी डिफरेंट हो गया, इसके बाद लुक भी डिफरेंट, और सबसे ज़्यादा स्टाइलिशली इस ड्रेस को पेयर अप किया जा सकता है कैसे कि जैसे अगर ये ब्लैक एंड वाइट है तो जैसे आपको पिक्चर में भी दिख रहा है मैंने इसको black and white scarf and everything black and white के साथ पेयर अप किया हुआ है। बट मल्टीपल टाइम्स पहनना हो तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसको जनाब पेयर अप कर सकते हैं लाइक अ रेड स्कार्फ के साथ कि अगर मैंने रेड स्कार्फ ले लिया, रेड रेड शूज़ पहन लिए, सो ये एक कंट्रास्ट में रेड एंड ब्लैक ड्रेस बन जाएगा। ग्रीन के साथ सब चीज़ें ग्रीन पहन लूँ तो रेड ब्लैक एंड ग्रीन हो जाएगा। तो इसे multiple times multi pair up किया जा सकता है। और मेरी बैटरी शदीद रन आउट हो रही है, स्टोरेज मैं जल्दी जल्दी रिकॉर्ड करने की कोशिश करूँगी, जल्दी से मूव ऑन करते हैं। लास्ट ड्रेस है ये भी मुझे जनाब। तो चलते हैं आज के लास्ट ड्रेस की तरफ। आपने मुझे फीडबैक में ज़रूर बताना है कि आपको मेरा डिटेल डिस्क्रिप्शन और सारी ड्रेसेस कैसे लगे। अच्छा, अब इसकी बात करते हैं जनाब, इसका भी स्टाइल हर ड्रेस का एज I told कि पहले से अलग है, कुछ ना कुछ। फैब्रिक देखें बहुत सॉफ्ट। इसका अब आता है बैंड स्टाइल का गला, मोस्टली राउंड नेक्स आ रही थी, ये आ रहा है जनाब बैन वाला गला, और बल्कि ये लास्ट नहीं है, ये सेकंड लास्ट है, मुझे याद आया कि एक और ड्रेस भी है अभी। अच्छा, तो बैन वाला गला है। इसके बाद जब नीचे आते हैं तो यहाँ पे अगेन आपको स्मोकिंग मिलेगी, लेकिन ये काफ़ी चौड़ी स्मोकिंग है, ये यहाँ से स्टार्ट होती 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 यहाँ तक जाएगी, ठीक है। तो इन्होंने बहुत ज़्यादा, तो ये पूरी ना जो जब आप इसको वेयर करते हैं मैंने ये खुद से अभी वेयर नहीं किया, मैं बॉडी फिटेड सी बड़ी अच्छी सी एक वो देती है। इसके बाद इसके स्लीव्स बड़े मज़े के हैं भाई। इसके स्लीव्स देखें, स्मोकिंग वाले हैं अगेन, लेकिन स्मोकिंग सिर्फ ये नहीं कि एजेस पे दी हुई है। देखिए कितनी लंबी, ऑलमोस्ट हाफ जो स्लीव है ना वो फिटिंग की तरफ आएगी, और जो ऊपर से है वो इस तरह से फ्लफ़ी सी दी हुई है, यानी ये फूली हुई बाजू है ऊपर से। जो आजकल थोड़े वो इस तरह से शोल्डर्स भी चल रहे हैं ना, ये आपने देखे अगर तो इस तरह से ये इस तरह से फिटिंग में आएंगे, ये जो ओल्ड स्टाइल आ रहा है दोबारा फैशन में। तो ये इधर से वो नीचे से smoking and then the whole look is like this straight. इसका भी फ्लेयर बहुत ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल फ्लेयर वाला एक ड्रेस है, लेकिन एब्सोल्युटली स्टनिंग लगा था जब मैंने इसको पहना था। बैक पे इस तरह से ये लूप्स हैं इसको वो बंद करने के लिए, लेकिन मैंने इसको पहना क्यों नहीं अभी तक वो भी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके जो बैक का स्लिट है ना, ये this is pretty long for me, ठीक है। तो मुझे बस बाकी इसकी लेंथ मुझे पूरी है। हालांकि जब आप मॉडल को देखेंगे ना तो मॉडल के तो मतलब ये टो एंकल से ऊपर ऊपर आ रही है, लेकिन मेरी हाइट के हिसाब से ये मुझे पूरी थी। एंकल तक लेंथ का इशू नहीं है, लेकिन ये इशू है। तो मैं बस इसी सुस्ती में कह लें या वेट में कह लें कि मैं हूँ कि या तो यहाँ पे एक और बटन लगाऊंगी ऐसे, या मे बी इसको मैं अपनी मदर इन लॉ जब मेरी आएंगी तो मैं उनसे यहाँ से सिलाई लगवा लूँ ऐसे एक ना, इसको बंद करवा लूँ, जो भी जिस तरह से ये गुजर भी जाए, फिर अगर सिलाई लगवा ली तो मे बी आगे से बैन है तो मैं इसे पहन ही ना पाऊँ। तो जो वो सोल्यूशन देंगी मैं उसका वेट कर रही हूँ, इसलिए मैंने इसको अभी तक वेयर नहीं किया। अदरवाइज़ ये ड्रेस बहुत अच्छा है। अब लास्ट ड्रेस फाइनली दिखाती हूँ। जी जनाब, ये है लास्ट ड्रेस, इसको तो मैं भूल ही गई थी, ठीक है। तो इसका जो फैब्रिक है ये भी अगेन सॉफ्ट फैब्रिक है, कॉटन फैब्रिक है, सी थ्रू लग रहा है, लेकिन ये इसके साथ हाँ बल्कि है सी थ्रू, ये भी अभी तक एक्चुअली वेयर नहीं किया था। So this is see through. अब तक के जो भी कपड़े दिखाए थे कोई भी सी थ्रू नहीं है, किसी के साथ स्लिप की ज़रूरत नहीं है, बट इसके साथ है। और ये जनाब है, मैंने ये जो है ना दो ड्रेसेस, हो सकता है अब मुझे ये आराम से आ जाएं, लेकिन मैंने आपको बताया था कि फ़र्स्ट टाइम जब मैंने मंगाया था तो एक ये ड्रेस था और एक ये ड्रेस था, तब मैंने दोनों मीडियम मंगवाए थे। ये मेरी वेरी फर्स्ट परचेजेज में थे, लेकिन ये वाला अभी तक नहीं पहना, ठीक है। तो ये भी मीडियम में दिख रहा है। और तब मुझे याद है कि मुझे बिल्कुल फिट होके आया था, तो मुझे यही लगा कि मुझे SHEIN के मीडियम ही आएंगे, क्योंकि ये दोनों मुझे परफेक्टली फिट थे, लूज़ नहीं थे। मे बी अब लूज़ हो गए हों तब वेट ज़्यादा हो, I am not sure. लेकिन उसके बाद जो भी मैंने मीडियम में मंगाया मुझे सारे लूज़ आए, वो मुझे रिटर्न करने पड़े, और उसके बाद से मैं सारे स्मॉल मंगवा रही हूँ साइज़ चेक करने के लिए। अच्छा, अब इस ड्रेस का क्या सीन है, ये इसका जो ये वाला पार्ट है ना, नेक लाइन I think कहते हैं ना, तो ये थोड़ी सी इसकी थोड़ी सी, यानी जितनी शो हो रही है इतनी नहीं, लेकिन थोड़ी सी यहाँ से डीप हो जाती है, इसी वजह से इसको भी अभी तक नहीं पहना। लेकिन इसका सीन क्या है कि इसके नीचे तो मैं स्लिप पहनूंगी because it is see through, तो मेरे पास वो स्लिप्स भी हैं जिसके साथ यहाँ तक पूरी लेसेस लगी हुई होती हैं, वो I think कैमी कहते हैं ना उन्हें, तो वो हैं तो वो इसको ऊपर से कवर भी कर देंगी। जब मैं पहनूँगी तो उसके साथ पहनूँगी। ये बेल्ट के साथ आया था, इसकी ये बेल्ट है, ठीक है। और इस तरह से बेल्ट के अंदर कोई होल्स या स्क्रू वगैरह कुछ भी नहीं है तो एक्चुअली ये टाइट होती नहीं है, बस एक स्टाइल वाली बेल्ट है, ठीक है। तो ये फिटिंग का काम नहीं देती, जस्ट स्टाइल देगी। इसको हमने इधर करना है। अगेन इसका स्टाइल डिफरेंट आता है, इसके अंदर इन्होंने ब्राउन से बटन्स की डिटेलिंग की हुई है, वी नेकलाइन, देन ये तीन बटन्स, और उसके बाद जब आप ये बेल्ट पहनोगे तो बड़ी स्टाइलिश लगती है। स्लीव्स इसके भी डिफरेंट हैं। इवन आपने मुझे इनके सबसे अच्छी ये बात लगती है कि ये इतनी ज़्यादा इस किस्म की स्टाइलिंग हम टेलर से नहीं करवा पाते, क्योंकि या तो वो करते नहीं हैं और अगर कर दे तो बहुत ज़्यादा सिलाइयाँ बन जाती हैं। अब इसकी भी स्लीव्स देखिए ऊपर से उस तरह से फूली हुई आएगी, फिर बीच में स्मोकिंग, जैसे प्रीवियस वाले के पूरा था तो इसके सिर्फ यहाँ पे स्मोकिंग, फिर plain part and then smoking, और नीचे से फिर वही स्ट्रेट कट वाला इस तरह से। ये इसका फ्लेयर रिलेटिवली ज़्यादा है, लेकिन ऑब्वियसली कॉटन है तो बहुत फूला फूला सा नहीं रहेगा। तो मुझे ये भी बड़ा पसंद आया था अपना ड्रेस पहन के। इन शॉर्ट ये कि पहन के इनमें से जैसे मैंने बताया कि उस ब्लैक को हम मल्टीपल वेज में पेयर अप कर सकते थे, प्लेन ब्लैक को सेम ही मैंने इसके बारे में सोचा हुआ है कि जैसे मैं इसको, मेरे पास एक ग्रीन बैग है और सेम उसी की मैचिंग के मेरे पास सैंडल्स हैं जो मैंने SHEIN से ही मंगाए हुए हैं, उसी तरह का मेरे पास स्कार्फ भी है। तो मैं कभी पूरा green scarf, green sandals and green bag के साथ इसको पेयर करूँगी। जब विंटर्स आएंगी तो मेरे पास लॉन्ग बूट्स हैं डार्क ग्रीन कलर के। इवन ये इस तरह के ड्रेसेस आप लॉन्ग बूट्स के साथ भी पहन सकते हैं, अच्छे लगते हैं अगर आप प्रॉपरली स्टाइल करें। तो मैं डार्क ग्रीन स्कार्फ, थोड़ा सा क्रॉस बॉडी डार्क ग्रीन और साथ में ग्रीन उनके साथ पेयर करूँगी। तो वो पिक्चर जब मैं वेयर करूँगी तो टाइम के साथ आपके साथ शेयर करती रहूँगी। फ़िलहाल this was my whole collection. I hope आपको पसंद आया होगा जी। तो इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सा आपको पसंद आया मुझे बताना। अब मैं इन सबको प्रॉपरली वापस हैंग करती हूँ कबर्ड में। जब टाइम टू टाइम वेयर करूँगी तो शेयर भी करूँगी। फिर किसी दिन जो है टॉप्स का भी करूँगी अपना सेशन कि मैंने इनसे कौन कौन सी जीन्स पर पहनने के लिए शर्ट्स मंगवाई हुई हैं वो भी दिखाऊंगी। फिर until next time take care, अल्लाह हाफिज़।